भाजपार आफेल के मुद्दी पर कॉंग्रेस के खिलाफ आफाज देशपर में प्रदर्शन कर रही है भाजपायों ने कॉंग्रेस सद्धियेक्ष राहूल गांधी पर देश को गुमराह करने का रोप लगाया है जैपूर का लेक्टरेट पर बीजेपी जैपूर शेहर की ओर से प्रदर्शन किया गया वया अचमेर में बीजेपी कारे करताओं ने डाग बंगले से जिरा कलेक्टरेट तक पैदल मार्च निकाले दो एहम तस्वीर आप देख सकते हैं जहां बीजेपी कारताओं का यह प्रदेशन जारी है फिर वो चाहे देश की राजधानी हो या प्रदेश की राजधानी दिल्ली हो जैपूर अचमेर लमाम एहम तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं जाब राफेल के मुद्दे पर क क्या to var दिखेलने की कोशिश बीजेपी कर रही है बीजेपी का यह प्रदेश भर में प्रदर्शन जारी है वीजेपी करता ऑग कते प्रदर्षन की तसवیरे भी हमने आपको लगतार दिखाए जैपूर में भी प्रदर्षन हो वहा तो दोसी तरफ यह तस्वीर अचमेर की है जाच मेर में भी कि प्रदर्शन किया गया जैपूर में एक एलेक्ट्रेट पहुचे एलेक्ट्रेट में ग्यापन सौपा गया और इसके बाद बीजेपी मुख्यारे के लिए सबीकारे करता रवाना हुए यह दुए हम तस्वीर है तो जहां बीजेपी कॉंग्रेस को घेरने की कोशिश कर रही है वही कॉंग्रेस अब भी अपनी बात पर अड़ी है लोगसभा में नेता प्रतिपक्ष मल्लिक आरजुन खड़गे ने कहा कि सुप्रीम कोट ने गलत तत्यों पर फैसला सुनाया उन्होंने कहा कि टूजी पर जब जेपीसी का गठन हुआ था तो राफेल पर भी होना चाहिए रूल्स के तहफ और एक तरफ जो हमारी डिमाइंड है जॉइंट पार्लिमेंट कमिटी की वो जॉइंट पार्लिमेंट कमिटी की मुद्दे के उपर ही हम जोर दे रहे हैं इसलिए कि जो जेपीसी में जो चीजे बाहर आएगी इन्वेस्टिगेशन होकर या हम जो लोग के पार्लमेंट मिंबर्स बैट कर सारी फाइल का जांच करेंगे तब हमको सारा पता चलेगा कौन स्कौन से चीज़े कैसी कैसी हो गई और किस डंग से अग्रिमेंट हुआ यह सारे फाइल वहां पर मिलेंगे इसलिए हम जेपीसी च अनौन्स करें यह खतम हो जाता है क्योंकि आज यह कोई नया डिमाइड नहीं है पहले से चलते हुए आया कोई सी ऐसी कांट्रोर्शल चीज़ें हैं तो उसको जेपीसी बनाई गई है जैसा बोफेर्स में बनाई गई थी टूजी में बनाई गई थी और कहीं समस्याओं को सुल जाने के लिए बनाया गया था लेकिन आज यह सरकार क्यों अड़ी है मेरे को समझ में नहीं आला